I want to thank StudyIQ.
I would like to thank StudyIQ team.
Big round of applause to the team, management and staff of StudyIQ.
Socio religious reform movements की कड़ी को आगे बढ़ाते हुए अब बात करते हैं कि भारत के बाकी के कोनों में किस तरह से ये रिफॉर्म्स चल रहे थे। हमने अब तक ईस्टर्न इंडिया में देखा जहां पर ये रिफॉर्म्स ने सोसाइटी के मैल प्रैक्टिसेस के साथ साथ रिलीजियस रिफॉर्मेशन के ऊपर भी ध्यान दिया। लेकिन अगर हम वेस्टर्न इंडिया की बात करें जहां पर Maharashtra and Bombay presidency basically आज के समय के महाराष्ट्र गुजरात के प्रांत वहां पर नजर आते हैं, तो उस समय पर यहाँ प्राइमरीली सोसाइटी के रिफॉर्म्स के ऊपर फोकस था, रिलीजन के रिफॉर्म्स के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा एम्फेसिस नहीं था। यानी कि यहाँ के रिफॉर्म मूवमेंट्स और यहाँ के रिफॉर्मर्स फिलोसॉफिकल टच से थोड़ा दूर थे, जो कि हमने बंगाल के समय पर देखा था। बंगाल के बंगाल में चाहे वो स्वामी विवेकानंद की बात हो, राजा राम मोहन रॉय की बात हो, राइट, यहाँ रामकृष्ण परमहंस की बात हो, वहां पे हमने देखा कि फिलोसॉफिकल टीचिंग और रिलीजियस रिफॉर्म्स की बात भी चल रही थी, लेकिन यहाँ पर प्राइमरीली सोशल रिफॉर्म्स की बात हो रही है। ठीक है, तो इस लिहाज से जो हम महाराष्ट्र में बेसिकली देखेंगे, महाराष्ट्र से शुरुआत करेंगे, यहाँ पर सोसाइटी की मैल प्रैक्टिसेस को दूर किया जा रहा है और प्राइमरीली इसमें कास्ट रिफॉर्म्स ये सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहे हैं। Along with that child marriage और cause of women, widow remarriage, ये अन्य मुद्दे थे जहां पर महाराष्ट्र में अच्छा खासा ध्यान दिया गया। ठीक है, तो दो तरह की रिफॉर्म मूवमेंट्स हमें महाराष्ट्र में दिख जाती हैं। ये दो तरह की रिफॉर्म मूवमेंट्स कौन सी है? पहली है जो रेडिकली ट्रेडिशनल सोसाइटी को चेंज करना चाहती थी। इनके सबसे बड़े प्रोपोनेंट थे ज्योतिबा फूले। इनके बारे में हम यहाँ पर इस लेक्चर में भी पढ़ेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में जहां पर कास्ट मूवमेंट्स हम डिटेल में डिस्कस करेंगे वहां पर भी इनका जिक्र जरूर होगा। ये चाहते थे कि जो ट्रेडिशनल सोसाइटी है जिसमें कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा क्रीप इन कर चुकी है, तो उसको ब्रेक करना है और रिफॉर्म करना है और रिवोल्यूशन की तरह यहाँ पर हमने चेंज लेके आना है। लेकिन लेटर मूवमेंट्स जो महाराष्ट्र में हुई वहां पर ये प्राइमरीली एमजी रानाडे और अन्य लीडर्स द्वारा लीड की, की जा रही थी और यहाँ पर पास्ट सोसाइटी को ही रिवाइव करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन कुछ रिफॉर्म्स के साथ। I hope ये बात आपको समझ में आ गई है। ठीक है, तो महाराष्ट्र में या हम reform movements in rest of the India की बात करें तो उसमें वेस्टर्न इंडिया की हम बात कर रहे हैं। वेस्टर्न इंडिया में पहला पॉइंट कि यहाँ पर रिलीजन से ज्यादा सोसाइटी के रिफॉर्म्स के ऊपर फोकस था। दूसरा पॉइंट, दो तरह की रिफॉर्म मूवमेंट्स थी। पहली जो रेडिकली ट्रेडिशनल सिस्टम को रिफॉर्म करना चाहती थी थ्रू अ रेवोल्यूशन, और दूसरी जो मॉडरेटली पास्ट में रिवाइव करना चाहती थी लेकिन कुछ चेंजेस के साथ। वो चेंजेस क्या हैं? यही जो मैल प्रैक्टिसेस हैं वो नहीं हमने करनी। और यहाँ पर अगर महाराष्ट्र के रिफॉर्म मूवमेंट्स को हमने समझना है तो ये तेरह रिफॉर्मर्स हैं, इनके बारे में हम पढ़ेंगे। अब यार यहाँ पर सीधा सीधा मैं बता रहा हूँ कि ये है एकदम हार्ड कोर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन, इसमें कुछ खास समझाने वाला नहीं है, इसमें रट्टाफिकेशन थोड़ी सी चलेगी, ठीक है। फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि मैक्सिमम जितनी एक्सप्लेनेशन मैं दे सकता हूँ वो आपको ज़रूर दूँ। सबसे पहले बात करते हैं बाला शास्त्री जाम्बेकर की। ये महाराष्ट्र के एक इंपॉर्टेंट रिफॉर्मर हैं और इनका प्राइमरीली ध्यान इंटेलेक्चुअल मूवमेंट पर रहा था, यानी कि इन्होंने आ, इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा फोकस किया, क्योंकि अगर किसी सोसाइटी में रिफॉर्म लाने हैं तो पहले लोगों का इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट बड़ा ज़रूरी है। वो इंटेलेक्चुअल जब डेवलपमेंट होता है, एक इंटेलेक्ट आता है, तभी इंसान समझ पाता है कि ठीक है, ये मैं जो ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस फॉलो कर रहा हूँ, इन प्रैक्टिसेस में कुछ गड़बड़ है and I need to break away from them. So consequently this was the initial push by Bala Shastri Jambhekar. अपने विचारों को लोगों तक पहुंचाने के लिए और एक तरीके से लोगों को उनका आईना यानी कि एक दर्पण दिखाने के लिए 1832 में इन्होंने एक वीकली न्यूज़पेपर या जर्नल आप कह लीजिए वो स्टार्ट किया, जिसको दर्पण कहा जाता है, और ये मराठी में था। दर्पण के अंदर इन्होंने विडो रीमैरिज और बाकी कुछ अपने विचारों को व्यक्त किया और कोशिश यही थी कि सोसाइटी की जो मैल प्रैक्टिसेस हैं उन्हें दूर किया जा सके। प्राइमरीली इनके साथ अगर जो हम डेवलपमेंट्स देखें वो चार इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं जो एसोसिएट की जाती हैं। पहला, अगर हम देखें कि कौन से सोशल रिफॉर्म के ऊपर इनका मेन फोकस था, वो था विडो रीमैरिज। दूसरा, ये लाइफ को लेकर एक साइंटिफिक अप्रोच प्रोपेगेट करते थे और सजेस्ट करते थे कि साइंटिफिकली आप देखो अपने लाइफस्टाइल को, अगर रिलीजन में भी कोई ऐसी चीज़ है जिसका रैशनल नहीं है, जो रैशनल नहीं लग रही, इररैशनल लग रही है, तो उससे ब्रेक अवे होना ही सही बात रहेगी। बॉम्बे नेटिव जर्नल लाइब्रेरी, ये इन्होंने इसकी स्थापना की और बहुत मशहूर आज की डेट में भी जो एल्फिंस्टोन कॉलेज है उसके पहले सबसे पहले Hindi के प्रोफेसर भी रह चुके हैं। ऐसी इंफॉर्मेशन दोस्तों प्रीलिम्स में कभी-कभी आ जाती है। एक समय था जब बहुत ज़्यादा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन आया करती थी, तब ऐसे सवाल पूछ लिए जाते थे। आज के समय पर एसएससी एग्जाम अगर कोई दे रहा है और उसके अतिरिक्त अगर स्टेट सिविल्स का पेपर आप दे रहे हैं, खासकर गुजरात महाराष्ट्र के, तो वहां पर ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। आगे चलते हैं, दादोबा पांडुरंग थरकरदार, ठीक है, दादो दादोबा पांडुरंग थरकरदार, इनकी बात करते हैं। तो परमहंस मंडली का यहां पर जिक्र करना जरूरी है, क्योंकि परमहंस मंडली ये पहली रिफॉर्म ऑर्गेनाइजेशन बनी थी नाइनटीन सेंचुरी की। आप देख सकते हैं कि बाला शास्त्री जाम्बेकर, इन्होंने अपने इंडिविजुअल लेवल पर काफी इनिशिएटिव्स लिए, लेकिन एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं बनाई इन्होंने, ठीक है। ये परमहंस मंडली थी जो सबसे पहली ऑर्गेनाइजेशन बनी ऑफ नाइनटीन सेंचुरी इन महाराष्ट्र। 1840 में इसकी स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना करने में दुर्गाराम मेहता जी, दादोबा पांडुरंग और इनके कुछ अन्य साथियों का एक बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका रही थी। 1849 में थरकरदार, ठीक है, दादोबा पांडुरंग जी ने, इन्होंने इस ऑर्गेनाइजेशन की कमान संभाली और इसको एक सीक्रेट सोसाइटी की तरह ऑपरेट किया। रीजन यही है दोस्तों, सीक्रेट सोसाइटी की तरह ऑपरेट करने का रीज़न यही है कि क्योंकि ये सोसाइटी की रिफॉर्मेशन और ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड थी तो अक्सर ऑर्थोडॉक्स एलिमेंट्स जो थे वो इस चीज़ को पसंद नहीं करते थे। कॉन्सिक्वेंटली यहाँ के मेंबर्स और बाकी सारी एक्टिविटीज़ वल्नरेबल हो जाती हैं। तो that is why इन्होंने सीक्रेटली इसको ऑपरेट करने की कोशिश की। और जो मुख्य ऑब्जेक्टिव इनका था वो यही था कि कास्ट डिस्टिंक्शंस जो एग्जिस्ट कर रही हैं उनको ब्रेक करना है। ठीक है, caste distinctions they have to be broken away, right. आगे चलते हैं ज्योतिबा फूले। अगर महाराष्ट्र की या Socio Religious Reform Movements की हम बात करें तो ज्योतिबा फूले का जिक्र किए बिना ये Socio Religious Reform Movements की कहानी इनकम्प्लीट रहेगी। इसलिए यहाँ पर एक ब्रीफ ओवरव्यू मैं आपको दूंगा, क्योंकि यहाँ पर हम एक ओवरव्यू ले रहे हैं महाराष्ट्र में चल रहे रिफॉर्मर्स की। इसके बाद जब कास्ट मूवमेंट्स हम डिस्कस करेंगे अगले लेक्चर में तो वहां पर थोड़ा डिटेल आपको जरूर बताई जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर Jyotiba Phule low caste Mali family में पैदा हुए थे। माली आपको पता है, ये जो इनका सरनेम है फूले, ये फूल से निकला है। ठीक है, तो माली एक तरीके से बाग बगीचा फूलों से ही एसोसिएटेड है, तो उसी से इनका सरनेम फूले निकला हुआ है। ठीक है, तो लो कास्ट में ये बिलोंग करते थे, तो जाहिर सी बात है कि इन्होंने अपने समय पर डिस्क्रिमिनेशन भी खूब झेली। उस डिस्क्रिमिनेशन से फाइट करने के लिए इन्होंने अनटचेबल्स का कॉज लिया और वहां पर रिफॉर्म्स करने शुरू किए। अनटचेबल्स की अपलिफ्टमेंट के लिए इनका ये मानना था कि एजुकेशन एक बहुत अच्छा और अमेजिंग टूल है। सो इसलिए इन्होंने 1854 में ये पहले भारतीय बने जिन्होंने अनटचेबल्स यानी कि दलितों के लिए एक स्कूल खोला। ठीक है, 1854 में महाराष्ट्र में अनटचेबल्स के लिए एक स्कूल खोला गया। विडो रीमैरिज को बढ़ावा दिया, राइट, कि सती प्रथा को फॉलो करने से बेटर है कि विडोज को उनको आत्मनिर्भर बनाकर उनकी रिहेबिलिटेशन करवाई जाए और उनको उनका पुनर्विवाह पर जोर दिया जाए, राइट। 1848 में इन्होंने और इनकी वाइफ ने गर्ल्स स्कूल के लिए भी एक स्कूल खोला जो कि पूना में स्थित भीड़वाड़ा में आ, ये स्कूल बेसिकली वहां पर एस्टैब्लिश किया गया था। ये हैं ज्योतिबा फूले से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। एक और रिफॉर्मर की बात की जाती है करसनदास मूलजी। करसनदास मूलजी का आ, जो जिक्र है वो होता है कॉन्टेक्स्ट में, सत्य प्रकाश के कॉन्टेक्स्ट में। ये एक गुजराती वीकली मैगजीन थी जहां पर विडो रीमैरिज को प्रमोट किया जाता है, 1852 में आई थी। और इसका जिक्र इसलिए हो रहा है क्योंकि इसका नाम ईश्वर चंद्र विद्यासागर की सोम प्रकाश और दयानंद सरस्वती की सत्यार्थ प्रकाश इससे मिलता जुलता है। और इन तीनों किताबों में UPSC और कई अन्य स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जाम आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं, जो कि आपकी नहीं होना नहीं है, तो इसलिए इसकी क्लैरिटी आपको दे दी गई है। आगे चलते हैं, लोकहितवादी की बात करते हैं। लोकहितवादी गोपाल हरि देशमुख। गोपाल हरि देशमुख महाराष्ट्र के जाने माने Socio Religious रिफॉर्मर हैं, राइट। लोकहितवादी इनका पॉपुलर नेम है, इनका पेन नेम है, क्योंकि इसी पेन नेम से ये शतपत्रें लिखा करते थे। शतपत्रों में ये विडो रीमैरिज, चाइल्ड मैरिज और समाज की अन्य कुरीतियों को एक्सपोज करते हुए उसको ट्रांसफॉर्म करने की अर्जेंसी के ऊपर बेसिकली लोगों को बताते थे, ठीक है। और ये शतपत्रें प्रभाकर नाम के अखबार में छपती थी, जो कि मराठी भाषा में एक वीकली अखबार था। इस प्रभाकर अखबार का स्थापन भाऊ महाजन ने किया था, ये गोपाल हरि देशमुख ने नहीं किया था। यहां पर भी आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की जा सकती है, इसलिए मैंने ये फैक्चुअल इंफॉर्मेशन भी आपको बता दी है, ठीक है। तो लोकहितवादी के नाम से शतपत्रें ये लिखी जाती थी। आपने पंजाब केसरी अगर पढ़ा है तो जब मैं छोटा था I use to read Bal Kesari. Bal Kesari में एक बच्चों के लिए एक चिट्ठी आती थी, ठीक है, एक लेटर टू द रीडर, ठीक है, Hindi में आया करता था। तो मुझे आज भी याद है कि वंदना वाली वालिया ये एडिटर हुआ करती थी उस बाल केसरी की, ठीक है। तो आज भी उनका वो पेन नेम याद है। ओरिजिनल नेम हो सकता है उनका कुछ और हो, लेकिन उस पेन नेम से वो वहां पर चिट्ठियां लिखी करती थी। And it was amazing when I used to read all those letters which were meant for all children. तो जैसे गर्मियों की छुट्टियां हुई हैं तो आपको क्या करना चाहिए, राइट। चिल्ड्रंस डे आ, आ रहा है तो आपको इंपॉर्टेंस मिल रही है, आप बाकियों को कैसे आदर सम्मान दे सकते हैं, अपने माता पिता को सम्मान दे सकते हैं, और कई अन्य चीज़ों के बारे में वहाँ पर बताया जाता था। काफ़ी मज़ेदार चीज़ होती थी और एक बच्चे के मन में तो वो बहुत असर करती है, ठीक है। दैट्स अ रीज़न दैट इतने सालों बाद भी मुझे उनके एडिटर का नाम याद है, राइट। तो यहाँ पर भी जो एजुकेशन है और जो मीडिया है वो आप देख सकते हैं कि किस तरह से बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है इन Socio Religious Reform Movements में। एंड लोक हितवादी ने शतपत्रों के थ्रू अपने मैसेज को पूरे भारत के सामने रखने की कोशिश की और प्रभाकर न्यूज़पेपर ने, जो कि मराठी में था, इसने भी काफी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई। इसके बाद बात करते हैं विष्णु परशुराम शास्त्री पंडित जी की, ठीक है। विष्णु शास्त्री पंडित, ठीक है, one of the greatest leader of Maharashtra, जिन्होंने विडो रीमैरिज एसोसिएशन की स्थापना की 1850s में और 1865 में विधवा विवाह उत्तेजक मंडल यानी कि विडो रीमैरिज के कॉज को और बढ़ावा देने के लिए ये एसोसिएशन इन्होंने खोली, ठीक है, स्टार्ट की। ये दो इंपॉर्टेंट एसोसिएशन इनके साथ जुड़ी हुई हैं। इनकी जिंदगी से एक बहुत इंपॉर्टेंट जुड़ी हुई घटना ये है कि विडो रीमैरिज को बढ़ावा देने के लिए और एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए 1875 में इन्होंने खुद ने भी एक विडो से विवाह कर लिया, क्योंकि उस समय रूढ़वादी समाज हमारा इस प्रकार का था कि अक्सर अपशगुन माना जाता था, एक विधवा को वैसे ही अपशगुन माना जाता था। कहा जाता था कि अगर उसकी किस्मत अच्छी होती, अगर वो भाग्यशाली होती तो उसका पति ना मरता। ये कैसी बात हुई भाई, जब आप एक तरफ तो इतनी छोटी उम्र में एक बालिका का विवाह कर रहे हैं, ऊपर से कह रहे हैं कि उसका पति और जब तक वो जीवित है तब तक वो भी जीवित रहे। तो ये अजीब सी बात है। ऐसी रूढ़वादी सोच को तोड़ने के लिए और खुद एक एग्जाम्पल सेट करने के लिए इन्होंने एक विधवा महिला से विवाह किया और वहां पर उन्होंने दिखाया कि भाग्य इंसान अपना खुद बनाता है, किसी और के भाग्य से आपका भाग्य ऐसे इंपैक्ट होने नहीं वाला, राइट। तो this was a very unique example और leadership through by setting your own example, ये अपने आप में एक बड़ी बात है, ठीक है। तो इस वजह से विष्णु शास्त्री पंडित, इनका नाम याद रखा जाता है महाराष्ट्र के Socio Religious रिफॉर्म में। इसके बाद बात करते हैं प्रार्थना समाज की। प्रार्थना समाज का संबंध ब्रह्मो समाज के साथ भी है और अक्सर इसको ब्रह्मो समाज ऑफ महाराष्ट्र भी कह दिया जाता है। 1867 में केशव चंद्र सेन, जी हाँ ये वही केशव चंद्र सेन हैं जो ब्रह्मो समाज की विंग्स को बाकी पूरे भारत में फैलाना चाहते थे और इनके फॉलोअर्स ने बनाया ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया और दूसरा क्या रह गया, आदि ब्रह्मो समाज, ठीक है। तो केशव चंद्र सेन 1867 में महाराष्ट्र आते हैं और उनकी मदद से प्रार्थना समाज को सेटअप किया जाता है। सेटअप करने में दादोबा पांडुरंग, आत्माराम पांडुरंग और एम जी रानाडे, ये सब लोग इनकी सहायता करते हैं और इनके कुछ अन्य साथी। इसमें प्रोमिनेंट लीडर जो प्रार्थना समाज के थे, जिसे ब्रह्मो समाज ऑफ महाराष्ट्र भी कहा जाता है, ये हैं आर जी भंडारकर, महादेव गोविंद रानाडे और एन जी चंद्रवारकर। ये कुछ नाम हैं, याद रख लेना, ठीक है। कई बार बहुत बुरे वक्त में ऐसे कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं जिनमें रट्टाफिकेशन की जरूरत पड़ जाती है, तो वहां पर सिंपल ऐसे पूछा जा सकता है आपसे कि जो Socio Religious रिफॉर्मर्स हैं इनका जिक्र या इनकी एसोसिएशन इनमें से निम्नलिखित में से कौन सी संस्था के साथ जुड़ी हुई है, तो वहां पर उस केस में आप इसको आंसर कर पाएंगे, ठीक है। मैं आपको दोस्तों बहुत जेन्युइन सजेशन देने जा रहा हूं। देखो हमारे P2I course के अंदर तो आ, आपको <coughs> पीडीएफ क्रक्स भी मिल जाता है। क्रक्स डॉक्यूमेंट के अंदर टैबुलेटेड फॉर्म में ये सारी चीज़ें आपको दे दी जाती हैं, ठीक है। हैंडमेड नोट्स में हम ही बनाकर दे देते हैं तो टाइम बचता है। तो जो लोग यूट्यूब से ये पढ़ रहे हैं उनको मैं सलाह दूंगा कि जितनी इन्फॉर्मेशन है ना, कोशिश करना कि आप इसको टैबुलेट कर पाएँ। अब महादेव गोविंद रानाडे की बात हो ही गई है तो इनके बारे में भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि 1867 में प्रार्थना समाज की स्थापना में इन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, क्योंकि परमहंस मंडली ये एक और रिफॉर्म एसोसिएशन थी, इसको रीऑर्गेनाइज करके इन्होंने इंटीग्रेट कर दिया और प्रार्थना समाज बन गया। 1870 में इन्होंने पूना सार्वजनिक सभा भी स्टार्ट की, राइट। इसका अगेन जो मैल प्रैक्टिसेस चल रही थी उनको टारगेट करना और जहां पर भी फिलैंथ्रोपिक एक्टिविटीज की जा सकती थी, यानी कि जहां पर समाज में कुछ प्रॉब्लम आई है, भुखमरी कोई चल रही है या फ्लड आ गया, तो उधर भी उनका हित करने के लिए, राइट, उनकी थोड़ी मदद करने के लिए ये सभा स्थापित हुई थी। इंदु प्रकाश नाम के एक न्यूज़पेपर के अंदर, ठीक है, ये अपने एडिटोरियल्स लिखा करते थे और 1887 में इन्होंने स्थापित की इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस। ये इनके जीवन का एक सबसे बड़ा अचीवमेंट है, ठीक है। अगर इनके रिफॉर्म मूवमेंट्स या रिफॉर्म वर्क्स की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस है and second one is Prarthana Samaj. Indian National Social Conference इसलिए है क्योंकि ये आगे जाकर कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसने फ्रीडम स्ट्रगल को लीड किया, राइट, एक इंपॉर्टेंट रोल उसमें प्ले किया, तो ये उसका सोशल सोशल रिफॉर्म सेल बन गया, ठीक है। तो बेसिकली एक political organisation Indian National Congress, उसने फ्रीडम स्ट्रगल को लीड करना है, ठीक है। तो बहुत जरूरी है कि एक इमेज भी दिखाए कि आजाद भारत किस तरह का दिखेगा, राइट। तो उसमें जो समाज की कुरीतियां हैं, अगर आप उसको प्रोजेक्ट कर सकते हो कि आज़ाद भारत में इनकी कोई जगह नहीं होगी और हम इनको ठीक करेंगे, ठीक है, तो that is a good thing, बड़ी अचीवमेंट होती है। तो इंडियन नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस जो महादेव गोविंद रानाडे ने बनाया, तो वो जब कांग्रेस के साथ जुड़ गया, उसकी एसोसिएशन के वजह से कांग्रेस को स्ट्रेंथ मिली, ठीक है। Congress was no longer just a political organisation, constructive work में जो सोशल कुरीतियां हैं, सोशल मैल प्रैक्टिसेस हैं, उनको दूर करने में भी इसने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना स्टार्ट कर दिया। रानाडे जी ने प्लेज मूवमेंट को भी लॉन्च किया था, ठीक है, उनकी नेशनल सोशल कॉन्फ्रेंस और उन्होंने प्लेज मूवमेंट को लॉन्च किया था, राइट। ये इंपॉर्टेंट है, pledge movement of Ranade ji, it is associated with prohibition of child marriage, ठीक है। चाइल्ड मैरिज एक प्रोमिनेंट मैल प्रैक्टिस थी, ठीक है, बाल विवाह। उस समय पर उन्होंने खुद भी ओथ ली और बहुत सारे लोगों से मास ओथ दिलवाई कि हम चाइल्ड मैरिज को प्रोहिबिट करेंगे, इसको हम बढ़ावा बिल्कुल नहीं देंगे। इसके बाद बात करते हैं विष्णु शास्त्री चिपलूणकर की। 1874 में इन्होंने एक मैगजीन स्टार्ट की जिसका नाम था निबंधमाला, और निबंधमाला में भी कई सारी सोशल मैल प्रैक्टिसेस और क्यों उनको दूर करना चाहिए, कैसे दूर करना चाहिए, उसके बारे में इन्होंने समाज को बेसिकली एक आईना दिखाया, राइट। और निबंधों को लिखते हुए कैसे सोसाइटी को इंप्रूव किया जा सकता है, वो निबंधों के के माध्यम से उन्होंने इस चीज़ को क्लियर किया। 1880 में विष्णु शास्त्री चिपलूणकर और बाल गंगाधर तिलक ने एक न्यू इंग्लिश स्कूल खोला पुणे, ठीक है। इस स्कूल का नाम है न्यू इंग्लिश स्कूल। पुणे में न्यू इंग्लिश स्कूल की संस्थापना वी चिपलूणकर और बाल गंगाधर तिलक जी ने की। 1884 में इन्होंने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी भी बनाई और यहां पर इनका साथ दिया गोपाल गणेश अगरकर ने, एम बी नाम जोशी और कुछ इनके अन्य साथियों ने। आगे जाके जो फर्गसन कॉलेज था, इन्होंने ये भी एस्टैब्लिश किया, राइट, फर्गसन कॉलेज इन्होंने एस्टैब्लिश किया, तिलक जी ने और अगरकर जी ने दोबारा इनका इसमें साथ दिया, और बाल गंगाधर तिलक और गोपाल गणेश अगरकर ये इस कॉलेज के पहले, सबसे पहले लेक्चरर्स भी बने, राइट। तो यहां पर आप देख सकते हो कि जो हमारी Socio Religious Reform Movements हैं उनमें आपको आई थिंक नेशनलिज्म की भी एक टोन नजर आ रही होगी। जैसे अगर ये क्वेश्चन बन जाए, मेंस का सवाल बन सकता है, ठीक है, कि so discuss the ways in which the socio-religious reform movements of 19th and 20th century added to the cause of India's freedom struggle. तो वहां पर आप में से बहुत से लोग एक गलती करेंगे कि वो बस Socio Religious Reform Movements क्या थे और उन्होंने क्या किया, बस उसके बारे में बता दिया, ठीक है। कि वो पूछा जा रहा है कि आप होमवर्क करके आए हो तो आप बोल रहे हो कि मैं खट्टी टॉफी खाता हूँ, ठीक है, यू पीपल नो दैट. ये नहीं करना, ये नहीं करना बेटा, ऐसे नहीं करते, ठीक है, गलती हो जाएगी, ये जीरो मार्क्स मिलेंगे, ट्रस्ट मी, वो पेन घिसाने का कोई फायदा नहीं होने वाला। वहां पर आपको ना ऐसे पॉइंट्स को एक्सट्रैक्ट करना है कि किस तरीके से एजुकेशन के, नेशनलिस्ट एजुकेशन के कॉज को बढ़ाया गया। सबसे पहले Hindi का प्रोफेसर होना, ठीक है, सबसे पहले लेक्चरर होना in Fergusson College, New English School, जहां पर इंडियंस को इंग्लिश एजुकेशन देना, लेकिन इंश्योर करना कि उनकी जड़ें अपनी सभ्यता में कायम हैं, ठीक है, ये सारी चीजें। और रिफॉर्म को एक नेशनल पार्टी जिसने लीड किया इंडिपेंडेंस, ठीक है, उसके साथ जोड़ना, तो ये सारी चीजें मेंस में इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है, ठीक है। तो इस तरह से अपने दिमाग को खोल कर हमने चीजों को पढ़ना है, ठीक है। ठीक है, प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी सारा रट्टा लगाना पड़ेगा, बट I would suggest कि आप जितना ब्रेन के होराइजन्स को खोल सकते हैं वो भी जरूर कीजिए। आगे बात करते हैं professor D K Karve. Sociology students, you also study professor D K Karve या कार्वे की कुछ थ्योरीज, ठीक है, आप अपने सब्जेक्ट में भी पढ़ते हैं, राइट। यहाँ पर हमने बहुत ब्रीफली पढ़ना है। धोंडो केशव कार्वे, ठीक है, इन्होंने गर्ल एजुकेशन के कॉज को उठाया था। बॉम्बे में एक गर्ल्स स्कूल खोला और वहां पर एक टीचर, बेसिकली ये गर्ल्स स्कूल खुला हुआ था पहले से, यहाँ पे टीचर की तरह इन्होंने काम किया। 1889 में इन्होंने विडोज होम पुणे में खोला और इंडियन वुमेन्स यूनिवर्सिटी बॉम्बे में ये इन्होंने स्टार्ट की थी 1916 में, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं डीके कार्वे के साथ एसोसिएटेड, ठीक है, कभी क्वेश्चन आया तो आंसर कर लेना। बैराम जी एम मालाबारी, ठीक है, तो बैराम जी मालाबारी ये एक पारसी सोशल रिफॉर्मर थे, best known for his advocacy for women rights. तो महिलाओं के साथ जो शोषण हो रहा था, उनकी एक्सप्लॉयटेशन, चाहे वो चाइल्ड मैरिज से रिलेटेड हो, चाहे वो आ, सती प्रथा से हो, ठीक है, विडो रिमैरिज का कॉज हो, या विमेन एजुकेशन की बात हो, इन्होंने विमेन के राइट्स को बेसिकली प्रमोट किया। 1885 में इन्होंने सेवा सदन स्टार्ट किया। सेवा सदन क्या करता था कि जो एक्सप्लॉयटेड महिलाएं हैं उनकी रिहेबिलिटेशन और उनको एक शेल्टर प्रोवाइड करता था, ठीक है, उनको आत्मनिर्भर बनाने की कोशिश और उनकी उनको बेसिकली उनका ध्यान रखा जाता था, क्योंकि जनरली जो विधवा होती थी उस समय पर, राइट, अगेन वही एक नोशन थी कि इसका भाग्य अच्छा नहीं है इसलिए इसका पति मर गया, अब ये बाकियों का भाग्य भी खराब करेगी, तो इस वजह से ट्रीटमेंट बहुत खराब की जाती थी, ठीक है। That was an issue, that was a problem, right. इनके एफर्ट्स इतने स्ट्रॉन्ग और इतने डायरेक्टेड थे, डायरेक्ट डायरेक्टेड का मतलब डिटर्मिन्ड थे, ठीक है, बिल्कुल फोकस थे कि इन्होंने एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891 को लाने में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891 के अंडर गर्ल्स की जो मैरिजेबल एज थी, ठीक है, तो वो 12 साल से ऊपर कर दी, ठीक है। पहले 12 साल से नीचे की आयु में भी महिलाओं की, बच्चियों की मैरिज करवा दी जाती थी। This was increase to 12 years, right. और यहाँ पर इंटरेस्टिंग चीज बताता हूँ कि बाल गंगाधर तिलक ने एज ऑफ कंसेंट एक्ट का विरोध किया था, इसलिए नहीं, वैसे उनका ये क्रिटिसिज्म कर दिया जाता है कि वो कंजर्वेटिव थे, बट ऐसा नहीं है।
उन्होंने ये इसलिए किया क्योंकि ये एक्ट अंग्रेजी सरकार लेके आई। उन्होंने कहा कि अगर हमने अपने समाज को रिफॉर्म करना है तो ऐसा कोई भी प्रावधान, ऐसा कोई भी रिफॉर्म, ऐसा कोई भी एक्ट हम खुद लेके आ सकते हैं, हम खुद बिना अंग्रेजों के एक्ट के भी ये चीज़ कर सकते हैं। That is why he was against age of consent act, right. आगे बात करते हैं गोपाल कृष्ण गोखले की। गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी का स्थापन किया था, ठीक है। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी कुछ आ, आप कह लीजिए वॉलंटरी वॉलंटियर्स की एक एसोसिएशन थी, ये नेशनल मिशनरीज भी इनको कहा जाता है, जो कि क्या करते थे, कभी भी कहीं पे कोई रिलीफ मेजर करवाना है, भुखमरी, वही भुखमरी, फ्लड, राइट, और भी कोई प्रॉब्लम है तो उसको ठीक करने के लिए ये सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के वॉलंटियर्स, इनके मिशनरीज काम करते थे। 1911 में इन्होंने अपनी एक पब्लिकेशन स्टार्ट की जिसका नाम था हितवाद, इंग्लिश में थी, नागपुर से पब्लिश होती थी, एंड अगेन सोशल रिफॉर्म्स के बारे में इसमें बात की जाती थी, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं एन एम जोशी की, नारायण मल्हार जोशी। 1911 में इन्होंने सोशल सर्विस लीग को स्टार्ट किया in Bombay, right. Relief and welfare work carry करते थे। 1921 में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने प्ले किया to start All India Trade Union Congress, Lala Lajpat Rai, right, के साथ मिलकर इन्होंने किया, ठीक है, और उसके जनरल सेक्रेटरी की तरह भी इन्होंने आ, काम किया, राइट। और कौन थे पहले president of All India Trade Union Congress, right, who was the first president of All India Trade Union Congress, ये आप सर्च करेंगे, आपका होमवर्क है। 1935 1931 में इन्होंने इसको छोड़ दिया और स्टार्ट की All India Trade Union Federation, ठीक है, due to some clashes and certain difference of opinion he left AITUC and established All India Trade Union Federation. सवाल करते हैं, let us try to solve a question. Question इस प्रकार का आपके सामने आ सकता है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि जब भी Socio Religious Reform मूवमेंट करनी है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसके ऊपर आपका ध्यान जाना चाहिए। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है, उसके इंपॉर्टेंट लीडर्स कौन से थे, कौन सा पब्लिकेशन या मैगजीन उन्होंने स्टार्ट किया, उसका अगर थीम बता रखा है तो वो, ठीक है, और जहां जहां पर लैंग्वेज का पता होता है आपको वो भी काम आ सकता है बुरे वक्त में। बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन हो जाएगा अगर इतनी डिटेल में चले गए, बट हाँ, एसोसिएशन और उसका लिटरेरी जो पब्लिकेशन है वो तो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो ये क्वेश्चन करते हैं, लेफ्ट साइड पे आपको लिटरेरी वर्क दिया गया है, राइट साइड के ऊपर आपको ऑथर बताया गया है। तो लेफ्ट साइड पे कहा गया है Darpan is matched with Balshastri Jambhekar, ये ट्रू है, हमने देखा था। बालशास्त्री जाम्बेकर ने इंटेलेक्चुअल मूवमेंट को स्टार्ट किया महाराष्ट्र में और समाज को आईना दिखाने के लिए उन्होंने दर्पण से शुरुआत की। शतपत्रें गोपाल हरि देशमुख, बिल्कुल लोकहितवादी, ठीक है, गोपाल हरि देशमुख ने शतपत्रें के थ्रू अपने पेन नेम के अंडर लोकहितवादी के नाम से कौन से न्यूज़पेपर में ये पब्लिश की थी। Name of the newspaper was, comments में बताइए दोस्तों, इट वॉज प्रभाकर। और प्रभाकर को किसने फाउंड किया? भाऊ महाजन ने, ठीक है। तो ये बेसिकली ये भी करेक्टली मैच्ड है। सत्यप्रकाश की बात करें तो ये कह रहे हैं स्वामी दयानंद सरस्वती, ये गलत है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश की पब्लिकेशन की थी। सत्यप्रकाश को किसने किया था? कमेंट्स में मुझे बताइए, लेट अस सी, ठीक है। करसन दास, ठीक है, करसन दास जी, ठीक है। तो सही बता रहे हो आप में से बहुत से स्टूडेंट्स, तो इसलिए जो करेक्ट हैं वो वन और टू है, तो बी हमारा करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। मैंने एक एक करके इसलिए आपको समझाया है ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। अब दोस्तों दो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसके बारे में पहले बताने से पहले I am very sure कि आपको पीडीएफ की जरूरत पड़ेगी। पीडीएफ लेने के लिए आपको क्या करना है, अपने मोबाइल या डेस्कटॉप के ऊपर टेलीग्राम खोलना है। टेलीग्राम को जब आप खोलेंगे, ठीक है, जब टेलीग्राम ऐप आप खोलेंगे तो यहाँ पर सर्च करेंगे C S L C S L I V E, ठीक है, सी एस लाइव ग्रुप आप टाइप करोगे तो आपको ये चैनल मिल जाएगा, ठीक है। This is my channel. यहाँ पर important PDFs time to time मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ मैसेजेस जो कॉमन क्वेरीज आती हैं उसका भी रिप्लाई यहाँ पर मिल जाता है, ठीक है। और भी बहुत सी interesting information and even in lectures के पीडीएफ का ड्राइव लिंक ये भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये जैसे करंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंट पीडीएफ यहाँ पर शेयर कर रखा है, राइट। तो इसको ज्वाइन कर लेना है, ये याद रखना। चंदन लर्निंग इसका हैंडल है और C S live group this is the name of this channel, right. और इस तरह का हमारा कुछ लोगो भी नजर आता है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको ज्वाइन जरूर करना, ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना। और आपको अब ये बता दूं, आप में से जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उनको मैं ये कहूंगा कि आप में से दो तरह के लोग होते हैं। एक लोग होते हैं, तीन होते हैं वैसे। एक कहते हैं जून से मैं सीरियस हो जाऊंगा, ठीक है, मान लो ग्रेजुएशन हो गई तो जून से मैं सीरियस हो जाऊंगा। काफ़ी लोग सीरियस हो चुके हैं, अच्छा खासा आगे बढ़ रहे हैं, रियली ग्रेट, ठीक है। जो फीडबैक हमें आ रहा है हमारी क्लासेस से, you people are doing fabulous. दूसरे लोग वो होते हैं जो कहते हैं कि यार दिवाली के बाद पक्का मैं सीरियस हो जाऊंगा, ठीक है, दिवाली से अच्छे से अच्छे से तैयारी करूंगा दिवाली से, राइट। और तीसरे लोग होते हैं वो कहते हैं कि जनवरी में, यार जनवरी में नए साल से यार रेजोल्यूशन, यार रेजोल्यूशन। तो आपको ये बताना चाहता हूँ कि यार देखो न्यू ईयर अभी दूर है। मेरी सलाह यही रहेगी कि अगर UPSC की तैयारी करनी है, जितनी जल्दी करोगे उतना ही फायदा मिलता है। टाइमली कोई भी चीज़ हम स्टार्ट करते हैं तो एक बिगिनर्स एडवांटेज हमें मिलती है, ठीक है। आज की डेट में यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म का आइडिया आप और मेरे जैसे इंसान के पास भी है, लेकिन अगर हम बना भी लें तो क्या वो उतना धमाल मचा पाएगा जो इस टाइम पर यूट्यूब जहाँ तक पहुँच चुका है? जवाब है नहीं, काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ सकता है, हो सकता है हमारा नाम कोई जाने भी ना, राइट। तो बिगिनर्स एडवांटेज यूट्यूब जैसे चैनल, यूट्यूब जैसे प्लेटफॉर्म को मिली। तो यहाँ पर नवंबर यानी दिवाली के बाद अगर आप स्टार्ट करते हैं तो जनवरी वाले उन लोगों से आप ऑलरेडी काफ़ी आगे हैं, और जो जून में सोच रहे हैं उनसे तो बहुत आगे हैं, ठीक है। ठीक है, इस साल के जून वालों ने, ठीक है, वो कमिंग ईयर की टारगेट कर रहे थे, but I am very sure कि आप अगर।
नेक्स्ट टू नेक्स्ट ईयर का प्लान कर रहे हैं तो अभी तैयारी करना आपके हित में है, ठीक है। 2024 की जगह 2025 का प्लान रख रहे हैं तो हमारी क्लासेस 15 नवंबर से स्टार्ट हो रही हैं शाम छः बजे, राइट। इंग्लिश बैच अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो वहाँ पर सेवनटीन्थ नवंबर से क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं शाम छः बजे, और हिंदी बैच के अंदर हो चुकी हैं पुरानी क्लासेस जो हो गई थोड़ी सी, उसका रिकॉर्डेड मिल जाएगा, न्यू क्लासेस आपको लाइव आप देख सकते हैं। CSLIVE कोड के इस्तेमाल से आपको मिलेगा इस पर सर्वश्रेष्ठ डिस्काउंट। पूरा का पूरा सिलेबस अक्टूबर 2024 तक कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा इसमें आपको मिलेगा क्या, नंबर वन लाइव क्लासेस, ठीक है। जैसे ये क्लासेस चल रही हैं इसमें थोड़ी सी इंटरेक्शन कम होती है, वहां पर इंटरेक्शन थोड़ी सी ज़्यादा रिच होती है, ठीक है। तो लाइव क्लासेस की मदद से हम चीज़ों को सीखते हैं, समझते हैं, कोई डाउट आता है क्लास के एंड तक आपका क्लियर हो जाता है, लेकिन फिर भी अगर रह जाती है कोई बात तो आप पूछ सकते हैं, वहां पर जवाब आपको दे दिया जाता है। नंबर टू चीज़ है कि क्लास के बाद भी तो डाउट आता है, तो अगली क्लास और पिछली क्लास के बीच में डाउट आया फिर क्या करें, बुक्स नहीं समझ आ रही, टाइम मैनेज समझ आ रहा, पर्सनल कंडीशन है, कैसे मैनेज करूं, तो उसके लिए आपको दिए जाते हैं मेंटोर। वन टू वन मेंटोरशिप से आप अपनी इंडिविजुअल सर्कमस्टांसेस के हिसाब से जो बेस्ट प्लान बना सकते हैं वो बना सकते हैं। नंबर थ्री चीज है इसमें आपको वीकली रिवीजन टेस्ट जिसमें 50 एमसीक्यूज होते हैं, डेली बेसिस पे एक मेंस आंसर राइटिंग एंड इसी के साथ साथ प्रीलिम से पहले क्रैश कोर्स इसके अंदर इंक्लूडेड है, no out of pocket expenditure, कोई अलग से खर्चा करने की जरूरत नहीं है। इसी के साथ प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज भी जरूरी है, क्योंकि ज्ञान अर्जित करना एक बात है, उसका एप्लीकेशन इज एंटायरली डिफरेंट, ठीक है। आप चाहे सौ बुक्स पढ़ो लेकिन क्वेश्चन नहीं हो रहे, कोई फायदा नहीं, ठीक है, फिर you are a fool, right. सौ बुक्स पढ़ के भी क्वेश्चन नहीं हो रहे तो ये तो स्टुपिडिटी है। बहुत से लोग तो एक किताब पढ़ते हैं या किताब भी नहीं पढ़ते, नोट्स पढ़ते हैं and they are able to solve MCQs, right. तो वो स्मार्टनेस आप में आनी चाहिए, ठीक है। तो क्रैश कोर्स प्लस इस टेस्ट सीरीज की मदद से वो smartness actually you can achieve. Other than that इसमें इतना कॉम्प्रिहेंसिवली जब हम पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, इवन एनसीईआरटीज भी इन लाइव क्लासेस में कवर हो जाती हैं, तो आगे पॉइंट आता है कि प्री क्लियर कर लिया हमने, फिर क्या तो करोगे, ठीक है। तो उसमें क्या है, आपको दिल्ली एनसीआर में हमारी एक फैसिलिटी है, तो अलग से किराया विराया देने की जरूरत नहीं है, खाने पीने का भी कोई खर्चा नहीं, वो studyiq बेयर करेगा। अगर आपने प्री क्लियर कर लिया और अगर आप P2I के स्टूडेंट हैं तो उस केस में आपका रहने का, खाने पीने का खर्चा studyiq बेयर कर रहा है, आपको पढ़ना है सिर्फ, मेंस की तैयारी आप हमारे साथ दिल्ली रह के कर सकते हैं। तो उसका फायदा ये होता है कि इंस्टेंट फीडबैक, फैकल्टी के साथ डायरेक्ट कॉन्टैक्ट, तो चीज़ें थोड़ी सी क्लियर हो जाती हैं, राइट। और क्योंकि यहाँ पर वो बच्चे हैं जिन्होंने प्री क्लियर किया है, तो आप एक सीरियस माहौल में बैठकर प्री की तैयारी करते हैं, which goes in your advantage. और प्री क्लियर करने के बाद मेंस, मेंस अच्छा होगा तो इंटरव्यू की बारी आएगी, वहां पर भी हमारे गाइडेंस हमेशा आपके साथ रहेगी। दो मॉक इंटरव्यूज होंगे, प्लस हमारे साथ सिलेक्टेड रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट्स एसोसिएटेड हैं। अनिल स्वरूप सर आप तो जानते ही होंगे, कोल सेक्रेटरी रह चुके हैं, प्राइम मिनिस्टर के one of the favourite, right. तो उनकी गाइडेंस के अंदर आप इंटरव्यू की भी तैयारी करेंगे। ये सारी चीज़ें आप ले सकते हैं studyiq की ऐप या वेबसाइट पर जाकर। वहां पर आपने लाइव कोर्सेज को खोलना है, उसमें P2I को चूज करना है, अपनी मनपसंद की भाषा उसका बैच आप खोल सकते हैं और कोड लगाएं CSLIVE, जिससे कि इमीडिएटली 37,000 का कोर्स 22,999 का हो जाएगा and you can purchase it at a very affordable price. Having said that, North India का रुख करते हैं। अब नॉर्थ इंडिया में सबसे important social religious reform movement जो थी वो थी किसके द्वारा? बाय स्वामी दयानंद सरस्वती। ठीक है, हालांकि स्वामी दयानंद सरस्वती का जो जन्म है वो तो हुआ था वेस्टर्न इंडिया में, ठीक है, काठियावाड़ में हुआ था इनका जन्म, गुजरात में, राइट। लेकिन इनका जो इम्पैक्ट था, इनकी जो एक इनके नाम से संस्था बनी थी वो नॉर्थ इंडिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर हुई थी, राइट। तो मूल शंकर इनका ओरिजिनल नेम था, 1824 से 1883 तक इनका लाइफ टाइम रहा था, right. He was a scholar, a social reformer and a patriot, और रिवाइवलिस्ट थे ये, यानी कि he wanted to bring the times and the age of Vedas, Vedic age back. ठीक है, रिवाइवलिस्ट एंड रिफॉर्मिस्ट, ये दो अलग अलग type of social religious reform movements होती है, मैं ये बता चुका हूं। जिसको नहीं पता, part one social religious reform movement studyiq के यूट्यूब चैनल पे साहस की प्लेलिस्ट के अंदर पार्ट वन में एक बार जरूर देख लें। ठीक है, इन्होंने बेसिकली uh, जो एजुकेशन ली थी, ठीक है, स्पिरिचुअल एजुकेशन जो इनको मिली थी वो मिली थी स्वामी ब्रजानंद से मथुरा में। ठीक है, उनसे एजुकेशन लेने के बाद अपने आइडियाज को इन्होंने प्रोपेगेट करना स्टार्ट किया। वेदास को ट्रू नॉलेज के सोर्स की तरह ये ट्रीट करते थे and he was of the opinion to bring back Vedas. ठीक है, ब्रिंग बैक द वेदास, ये इनका ऑब्जेक्टिव था। Idol worship, child marriage, caste system के बेसिकली अगेंस्ट है, कास्ट सिस्टम ऑन बर्थ, ठीक है, caste system based on birth. तो अगर ऐसी स्टेटमेंट आए कि Swami Dayanand Saraswati he was against caste system, ठीक है, तो ये हो जाएगी गलत। He was against caste system based on birth, तो ये हो जाएगी सही। ठीक है, कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट नहीं थे, बर्थ के जन्म के आधार पर कास्ट का डिसाइड होना उसके अगेंस्ट ये डेफिनेटली थे, राइट। इंटरकास्ट मैरिजेस को इन्होंने एनकरेज किया, विडो रीमैरिज को एनकरेज किया, शुद्धि मूवमेंट को स्टार्ट किया, जहां पर देखो ये बात सच है कि यार ड्यू टू सम रीजंस जब हिंदू रिलीजन में थोड़ी मैल प्रैक्टिसेस आ गई, राइट, और उसमें एक्सप्लॉयटेशन होनी स्टार्ट हो जाती थी स्पेशली लोअर कास्ट लोगों की, तो जब जब फॉरेन से कोई कल्चर आया है, राइट, वो इन वल्नरेबिलिटीज का इस्तेमाल करके कन्वर्जन्स करते थे। स्वामी दयानंद सरस्वती ने हिंदू रिलीजन को रिफॉर्म करते हुए एनकरेज किया उन कन्वर्टेड लोगों को to come back to the mainstream Hindu main fold, right. तो this was called as Shuddhi movement, right. तो this is also associated with him. Books इनकी सत्यार्थ प्रकाश, वेद भाष्य भूमिका, राइट, ये पार्टली हिंदी और पार्टली संस्कृत में है वेद भाष्य भूमिका। सत्यार्थ प्रकाश प्योरली हिंदी में है, वेद भाष्य ये पूरी तरह से संस्कृत में है।
आर्य समाज की स्थापना हुई, ठीक है, और आर्य समाज को स्वामी दयानंद सरस्वती के साथ एसोसिएट किया जाता है। बॉम्बे में इसकी स्थापना हुई थी 1875 में, राइट। लेकिन पंजाब में ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है और नॉर्थ इंडिया में इसका दबदबा ज़्यादा है। आज की डेट में भी आर्य समाज जो है इसकी ब्रांचेस नॉर्थ इंडिया में ज़्यादा अच्छे से स्प्रेड हो रही हैं, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, राइट। तो आर्य समाज की स्थापना, ठीक है, consider to be the founder of Arya Samaj, right. And इसमें आर्य समाज के अंदर सबसे पहला दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल बना था, ठीक है। अब यहाँ पर ये एंग्लो वैदिक स्कूल सबसे पहला जो बना वो बना 1886 लाहौर में, ठीक है, इनके मृत्यु के बाद बना, ठीक है। तो यहाँ पर आर्य समाज ने इवन दो स्वामी दयानंद सरस्वती रिवाइवलिस्ट थे, लेकिन आर्य समाज में हम देख सकते हैं कि रिफॉर्मिस्ट अंडरटोन्स भी मौजूद हैं कि इन्होंने एंग्लो वैदिक स्कूल खोला है, कि यानी कि वेस्टर्न एजुकेशन और हमारी इंडियन एजुकेशन दोनों को इक्वल इंपॉर्टेंस देते हुए 1886 में ये स्कूल लाहौर में खोला गया by Mahatma Hansraj and Lala Lajpat Rai, right. Arya Samaj ने नेशनलिज्म को स्प्रेड करने में भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। बहुत सारे आर्य समाज के हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने अपनी शहीदी भी दी और टाइम टू टाइम कांग्रेस की लीडरशिप के अंदर चल रहे हमारे फ्रीडम स्ट्रगल में बहुत अहम भूमिका भी निभाई, राइट। लाला लाजपत राय के बारे में भी आप जानते हैं, जिन्होंने स्कूल स्थापित किया वो भी कांग्रेस के एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर थे। साइमन कमीशन के प्रोटेस्ट में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, जिसकी वजह से उन पर लाठीचार्ज हुआ एंड नवंबर 1928 में उनका देहांत हो जाता है, ठीक है। तो ये बात है आर्य समाज से रिलेटेड। लाला लाजपत राय की बात हो ही रही है तो आर्य समाज के स्प्लिट एंड लाला लाजपत राय के बारे में कुछ और पॉइंट्स। अब देखो, दयानंद सरस्वती के बाद आर्य समाज के कुछ सेक्शंस में बहुत ज्यादा डिफरेंस आना शुरू हो गया regarding the system of education that needs to be followed. तो 1892 में आर्य समाज में हम एक स्प्लिट देखते हैं। आर्य समाज दो सेक्शंस में स्प्लिट हो जाता है, एक है गुरुकुल सेक्शन, एक कॉलेज सेक्शन। गुरुकुल सेक्शन को लीड करते हैं स्वामी श्रद्धानंद जी, जो कहते हैं कि हमें ancient system of Hindu education को अडॉप्ट करना है और इंस्टीट्यूशंस बनेंगे सिर्फ लड़कों के लिए, क्योंकि डिस्ट्रैक्शन, ठीक है, उस वजह से, राइट। एंड लड़कियों का काम, उनकी एजुकेशन जो है वो हाउस होल्ड कोर्स से रिलेटेड ज्यादा होनी चाहिए, ये इनका मानना था, ठीक है। तो बॉयज ओनली के लिए ये कह रहे थे। दूसरा सेक्शन कॉलेज सेक्शन, ये लाला लाजपत राय और हंसराज जी ये लीड कर रहे थे। इन्होंने कहा कि नहीं, अगर हमने नए भारत में प्रवेश करना है तो बदलती हुई समय की धारा को हमें पकड़ना होगा और इसी वजह से मॉडर्न एजुकेशन, इंग्लिश एजुकेशन के ऊपर भी हमारी कमांड अच्छी होनी चाहिए। कॉन्सिक्वेंटली इन्होंने बहुत सारे डीएवी स्कूल्स और कॉलेजेस खोले और ये कोएड कॉलेजेस भी खोले, ठीक है, सेपरेटली गर्ल्स और बॉयज के भी थे और कोएड भी थे, ठीक है। तो इसमें co education, right, and boys and girls दोनों को एजुकेशन करने की बात की जाएगी। अल्टीमेटली पाया गया कि जो कॉलेज सेक्शन है वो ज़्यादा पॉपुलर हुआ, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुआ और नेशनलिस्ट एजेंडा को भी प्रमोट करने में कॉलेज सेक्शन ने ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। ठीक है, this was a brief about the reforms done under Arya Samaj, Swami Dayanand Saraswati and of course the role played by Lala Lajpat Rai, और उनके स्प्लिट के बारे में भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दे दी गई है। क्वेश्चन करते हैं, 2001 में एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया है। ये क्वेश्चन है कि आर्य समाज 1835 में स्थापित हुआ, Lala Lajpat Rai oppose the appeal of Arya Samaj to the authority of Vedas in support of its social reform program. Under Keshav Chandra Sen, Brahmo Samaj campaigned for women's education. Vinoba Bhave founded Sarvodaya Samaj to work among refugees. ठीक है, तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन डी, यानी कि थर्ड एंड फोर्थ स्टेटमेंट जो है these are correct. Arya Samaj 1835 में नहीं, कब हुआ स्थापित? 1875 में। ठीक है, तो पहली स्टेटमेंट गलत हो गई। Lala Lajpat Rai oppose the appeal of Arya Samaj to the authority of Vedas, right, ऐसा नहीं है। In support of its social reform programme, ऐसा नहीं है। ठीक है, लाला लाजपत राय ने ऐसा कुछ अपोज नहीं किया था, तो सेकंड स्टेटमेंट भी गलत हो जाती है। Consequently third and fourth statement हमारी ट्रू बन जाएगी। ठीक है, और ये आपके लिए कुछ एडिशनल फैक्ट्स भी यहाँ पर इस क्वेश्चन के थ्रू आपको मिल गए हैं। ठीक है, तो डी बिकम्स करेक्ट आंसर। अब बात करते हैं Socio Religious Reform Movements of other religions की। तो यहाँ पर हम Parsi reform movements, Muslim reform movements की प्राइमरीली बात करेंगे। पारसी रिफॉर्म मूवमेंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जिक्र करना जरूरी है रहनुमाई मज़दयासनान सभा की। ठीक है, रहनुमाई मज़दयासनान सभा, it was founded at Bombay. ठीक है, और आप जानते हैं कि पारसीज की मैक्सिमम प्रेजेंस बॉम्बे, गोवा, इन रीजन्स के आसपास ही है। Furdoonji Naoroji and S S Bengali ने 1851 में, ठीक है, ईयर और फाउंडर्स का नाम याद रखना, 1851 में इन दो लोगों ने इसका स्थापना की। आइडिया ये था कि विमेन एजुकेशन को हम स्प्रेड करेंगे, मैरिज के कस्टम्स में जो पारसीज में भी रूढ़वादी एक सोच मौजूद थी उसको रिफॉर्म करेंगे। लिटरेरी पब्लिकेशन की बात करें तो एस एस बंगाली ने 1850 ऑनवर्ड्स जगत मित्रा स्टार्ट कर रखी थी, जो इस ऑर्गेनाइजेशन के बनने के बाद भी इस ऑर्गेनाइजेशन के विचारों को यहाँ पर पब्लिश किया जाता था। लेकिन ये इंडिविजुअल एस एस बंगाली से रिलेटेड ज्यादा है, क्योंकि ये सभा तो 1851 में स्थापित हुई थी, लेकिन ये मंथली जर्नल 1850 में स्टार्ट हो गया था। अपना खुद का जर्नल इस सभा ने बाद में स्टार्ट किया जिसका नाम था रस्त गुफ्तार। इसमें जो भी इस सभा की विचारधारा थी उसको यहां पर प्रकाशित किया जाता था। And Dadabhai Naoroji was most important key editor of Rast Goftar. Rast Goftar की लिटरल ट्रांसलेशन करें तो इसका मतलब होता है द ट्रूथ टेलर। रस्त गुफ्तार मतलब ट्रूथ टेलर। ठीक है, ये है रहनुमाई मज़दयासनान के बारे में, राइट। अब बात करते हैं मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट्स के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहां पर जाननी ये जरूरी है कि in comparison to Hindu reform movements, Muslim reform movements बाद में शुरू हुई थी। रीजन ये था कि जब वेस्टर्न कल्चर से चैलेंज मिला तो वहां जहां पर हिंदू रिफॉर्मर्स ने उसी वक्त हिंदुइज्म को रिफॉर्म करना स्टार्ट कर दिया एंड प्रोटेक्ट करना भी स्टार्ट कर दिया, क्योंकि क्रिश्चियन मिशनरीज का ज्यादातर एजेंडा होता था कि हमारे कल्चर की निंदा करते हुए मैक्सिमम लोगों को क्रिश्चियनिटी की एम्बिट में ले आए, राइट। तो हमारे हिंदू रिफॉर्मर्स ने ना केवल इसको प्रोटेक्ट किया, रिफॉर्म भी किया, ठीक है, और नेशनलिज्म का एजेंडा भी आगे प्रोपोगेट किया। On the other hand Muslims का रिएक्शन थोड़ा अलग था। जब इनिशियली ये चीज़ आई, ठीक है, Christian missionaries and western culture को का एक्सपोजर हमें मिला, तो मुस्लिम्स का सबसे पहला रिएक्शन था to shut itself completely in shell. उन्हें लगा कि इनके कल्चर के साथ इंटरमिंगलिंग से हमारा कल्चर, हमारा रिलीजन एक्सप्लॉइट तो नहीं, पोल्यूट हो रहा है, ठीक है, तो हमारी वैल्यूज गड़बड़ा जाएंगी, राइट। और सारी की सारी जो भी फोर्सेस थी चेंज की, उनको रेजिस्ट किया गया। जबकि हिंदू कम्युनिटी ने क्या किया, उन्होंने कहा कि जो अच्छी बातें हैं वेस्टर्न कल्चर की वो हम अडॉप्ट करेंगे, ठीक है, बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। तो कॉन्सिक्वेंटली काफी लेट ये रिफॉर्म मूवमेंट स्टार्ट हुई, ठीक है। और इनिशियली तो इन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन को अवॉइड किया था। ज़्यादातर मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट्स की अगर हम बात करेंगे तो इन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन को अवॉइड ही किया था। इनकी रिफॉर्म मूवमेंट्स थोड़ी सी अलग थी, राइट। और लेटर हम देखते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंटली अलीगढ़ मूवमेंट में कि वहां पर वेस्टर्न एजुकेशन और उसकी इंपॉर्टेंस को समझना शुरू कर दिया गया था, राइट। तो जब हमने मुस्लिम रिफॉर्म मूवमेंट्स की बात करनी है तो primarily Wahhabi movement, Faraizi movement, Aligarh movement, Deoband school and Ahmadiyya movement की बात करेंगे, राइट। इसमें से आप खुद ही देख लोगे कि कौन कौन सी मूवमेंट्स they are revivalist and कौन कौन सी they are reformist. Basically Aligarh and Ahmadiyya movement, these were reformist movements and other were mostly revivalist. Wahhabi या वलीउल्लाह, ठीक है, वलीउल्लाह मूवमेंट यहां से स्टार्ट करते हैं, राइट। तो वहाबी मूवमेंट को लीड करने वाले लोग जो थे वो थे अब्दुल वहाब, ये अरेबिया में, ठीक है, अरेबिया में मौजूद थे, और दिल्ली के एक Islamic saint Shah Waliullah Dehlvi, right, ये लीडर्स थे। इनके आइडियाज को इंडिया में प्रोपेगेट किया Syed Ahmad Barelvi, right, he was popularly known as Syed Ahmad of Rae Bareli and Shah Abdul Aziz, ठीक है। अब ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एक तरीके की पहली इस्लामिक रिफॉर्म मूवमेंट थी and it emerge as a response to western influences, right. तो इसका ऑब्जेक्टिव था इस्लाम को हमने प्योरीफाई करना है। इनका मानना था कि बहुत सारी अन इस्लामिक प्रैक्टिसेस जो हमारे इस्लाम का कोर नहीं बनाती वो क्रीप इन कर चुकी हैं इस्लाम के अंदर और हमें इससे निजात पानी है, राइट। तो बरेलवी ने किसी भी तरह की जो इनोवेशन है कि इस्लामिक इंटरप्रिटेशन जो ओरिजिनल इस्लाम है वही होना चाहिए, किसी भी तरह की इम्प्रोवाइजेशन के बदलते समय के साथ आप खुद को बदल लो, ये कहते थे नो, जो प्रोफेट के समय पर हमारा इस्लाम जैसा था, जो तब के समय की अरेबिया की सोसाइटी हुआ करती थी, वही ये सच्चा इस्लाम है, वही असली इस्लाम है, वहीं पे हमें वापस जाना है, ठीक है। तो return to the original religion of Islam and Islamic society of Arabia, ये बरेलवी का मानना था। बरेलवी और अजीज ने इवन पॉलिटिकल कलर देने की भी कोशिश की वहाबी मूवमेंट को, क्योंकि इन्होंने कहा कि हमें मुस्लिम होमलैंड यानी कि दर उल इस्लाम बनाना है, हमारा अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव है दर उल इस्लाम, जहां पर ओरिजिनल इस्लामिक रिलीजन जो प्रोफेट के समय का है और जो अरेबिया की सोसाइटी उस समय की है वो स्थापित होगी, ठीक है। तो ये था वहाबी मूवमेंट, राइट। तो इनका मानना था, इन्होंने ना एक फतवा भी जारी किया, इन्होंने कहा कि इंडिया जो है वो दर दर उल हर्ब बन गया है, कि land of kafirs, those who are non Muslims they were treated as kafirs, right. तो दर उल हर्ब से इसको दर उल इस्लाम बनाना है और इसको अचीव करने के लिए जिहाद, ठीक है। इनिशियली राजा रंजीत सिंह के टाइम पर ये सारी डेवलपमेंट्स हुई थी, तो पहले सिख के अगेंस्ट ये मूवमेंट थी, उसके बाद जब पंजाब को ब्रिटिश ने एनेक्स कर लिया तो जिहाद वाज डायरेक्टेड अगेंस्ट ब्रिटिश। एक पॉजिटिव चीज़ कह लीजिए इस मूवमेंट के साथ ये थी कि क्योंकि कहीं ना कहीं ये फॉरेनर्स को उसके अगेंस्ट थे, तो 1857 के रिवोल्ट के समय पर वहाबीज ने एंटी ब्रिटिश सेंटिमेंट को प्रोपेगेट करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, स्पेशली अमंग मुस्लिम पॉपुलेशन, ठीक है। अदरवाइज इनके political undertones they were dangers dangerous for the fabric of Indian society और इंडिया की यूनिटी इंटेग्रिटी के लिए भी कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि थोड़ा सा क्वेश्चन मार्क बन जाता है, राइट। अल्टीमेटली ब्रिटिश ने इन्हें सप्रेस कर दिया, राइट, सुपीरियर मिलिट्री माइट होने की वजह से, और ये मूवमेंट फिज आउट हो गई। आगे बात करते हैं फैराजी मूवमेंट की। फैराजी मूवमेंट की फाउंडेशन, फैराजी बेसिकली ना एक सेक्ट है। सेक्ट का मतलब होता है एक समुदाय था। इस समुदाय को हाजी शारियतुल्लाह ऑफ फरीदपुर यानी कि ईस्टर्न बंगाल, आज के बांग्लादेश में इन्होंने स्थापित किया था, ठीक है। तो ये, ये जितनी इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ ना यार, टेबल नहीं बनाओगे ना खुद से, हाथों से ऐसे स्केल के साथ, स्केल के साथ नहीं ऐसे चाहे बना लेना, तब तक ये चीज़ें याद नहीं होंगी, मुश्किल आएगी, दिक्कत आएगी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है कि आप टेबल इसका ज़रूर बनाएं, ठीक है, उसको छोड़ना नहीं है। हाजी शारियतुल्लाह फरीदपुर ईस्टर्न बंगाल इन्होंने स्थापित किया, राइट। किसान मूवमेंट यानी पेजेंट मूवमेंट की तरह ही शुरू हुई थी और लैंडलॉर्ड्स के अगेंस्ट और ब्रिटिश ऑपरेसर्स के अगेंस्ट थी, राइट। लीडर इसके कौन थे? दुदू मियां। ग्रेजुअली ये एक radical religious and socio political changes के लिए भी एक मूवमेंट बन गई और इसने अपना कैरेक्टर पेजेंट मूवमेंट से चेंज करके Socio Religious चेंज की तरफ आगे बढ़ा दिया। आइडिया इसका यही था कि एक इगैलिटेरियन आइडियोलॉजी के साथ हमने एक इक्वल सोसाइटी बनानी है जहां पर जो लैंड है वो ईश्वर का है और किसी के पास ये अधिकार नहीं है कि उस लैंड के ऊपर टैक्स लगा सके, चाहे वो ब्रिटिश हो या लैंडलॉर्ड हो। जमींदारों का जो अधिकार दिया गया था टू कलेक्ट टैक्सेस उसके अगेंस्ट थे, राइट, इसी की वजह से ब्रिटिश के भी अगेंस्ट थे, ठीक है। और अपनी इस आइडियोलॉजी को फॉलो करने के लिए कई जगहों पर उन्होंने पैरेलल गवर्नमेंट को भी स्टार्ट किया था बंगाल के काफी सारे क्षेत्रों में, ठीक है। विलेज कोर्ट्स भी लगाए जहां पर वो टैक्स से रिलेटेड कुछ डिस्प्यूट्स को भी वहां पर एड्रेस करते थे। गवर्नमेंट फोर्सेस ने दुदू मियां को अरेस्ट कर दिया, राइट, और उसी की वजह से फराजी मूवमेंट भी फिज आउट होगी। 1857 तक थोड़ा थोड़ा ये बहुत ही लो इंटेंसिटी के साथ कंटिन्यू करती रही, लेकिन उसके बाद वहाबीज को इन्होंने ज्वाइन कर लिया, लेकिन लेटर आपको पता है वहाबी मूवमेंट को भी सप्रेस कर दिया गया था, राइट। रीजन इसका साफ साफ आप समझ सकते हैं कि वो सप्रेस किया गया क्योंकि इनका रिलेशन रिवोल्ट ऑफ 1857 के साथ बन गया था। तो उस समय पर ब्रिटिश बहुत ज्यादा वेरी हो गए थे, ठीक है, बहुत ज्यादा संदेह उनको होना शुरू हो गया था। कोई भी मूवमेंट, चाहे वो Socio Religious Reform मूवमेंट हो, अगर वो ब्रिटिश इंटरेस्ट के खिलाफ जा रही है तो उसको सप्रेस करने की कोशिश की जाती थी ताकि किसी भी तरह की रेजिस्टेंस री इमर्ज ना हो सके। वो चिंगारी भी उसको भी बुझाने की कोशिश की जा रही थी कि कहीं दोबारा सुलगती हुई आग ना उसमें तब्दील ना हो जाए, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अलीगढ़ मूवमेंट की। Aligarh movement started by Sir Syed Ahmad Khan, ये सोशल और एजुकेशनल एडवांसमेंट के लिए थी ऑफ इंडियन मुस्लिम्स, राइट। तो अलीगढ़ में बेसिकली सर सैयद अहमद खान देख रहे थे कि मुस्लिम्स के अंदर एक मिडीवल बैकवर्डनेस है, न जाने क्यों कि एक मिडीवल एज में ठीक है मुस्लिम्स का एक रुतबा था, right, they were Mughal emperors, right, they were following Islam, और इस्लाम की एक कह लीजिए कि अलग शिखर पे थे, लेकिन उसके चलते आप उसी ज़माने में रहना चाहते हो जो समय बदल रहा है, उसको अडॉप्ट नहीं कर रहे, इंप्रोवाइज नहीं कर रहे, तो तरक्की कैसे होगी, ठीक है। जस्ट because एक कम, किसी कम्युनिटी का एक पर्टिकुलर एज में एक रुतबा है, इसका मतलब ये नहीं कि उस एज में वापस घुसना शुरू कर दो। द रीजन या सही चीज, the right thing to do is कि बदलते हुए समय के साथ आप खुद को अडॉप्ट करो, मॉडिफाई करो, अडेप्ट करो, ठीक है, चेंजिंग टाइम्स के साथ। तो उससे आप ज्यादा फायदा खुद भी ले सकते हैं, अपनी कम्युनिटी को भी दे सकते हैं। तो इनका भी यही मानना था, इन्होंने कहा था ये मिडीवल बैकवर्डनेस क्या लगा रखा है, रैशनल अप्रोच अपनी लेके आओ रिलीजन को लेकर। 1866 में इसी प्रोजेक्ट के लिए, इसी ऑब्जेक्टिव के साथ बेसिकली इन्होंने मोहम्मदन एजुकेशनल कॉन्फ्रेंस को स्टार्ट किया था, जिससे कि मुस्लिम्स में लिबरल आइडियाज प्रमोट किए जा सकें। 1875 में इन्होंने अलीगढ़ में एक मॉडर्न स्कूल की स्थापना की जहां पर मॉडर्न एजुकेशन दी जाएगी, ठीक है, वेस्टर्न एजुकेशन भी दी जाएगी, राइट, इंग्लिश एजुकेशन भी यहां पर प्रमोट हो रही है। ग्रेजुअली ये modern school Mohammedan Anglo Oriental College में तब्दील हो गया और विद टाइम ये Mohammedan Anglo Oriental College Aligarh Muslim University में तब्दील हो गया, जो आपको पता है आए दिन थोड़ा न्यूज में भी रहती है, वो अलग मुद्दा है। लिमिटेशंस इसकी ये थी कि देखो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में ना, अलीगढ़ मूवमेंट में बेसिकली अच्छी खासी पोटेंशियल थी कि ये आ, मुस्लिम मासेस में मॉडर्न आइडियाज़ को प्रोपेगेट कर सके, उनको एजुकेट कर सके, राइट। एजुकेटेड यूथ और एजुकेटेड मासेस, उनको अपने राइट्स के बारे में पता होगा तो वो बहुत क्लियरली ये समझ सकते हैं कि ब्रिटिश का इंडिया में होना हमारे इंटरेस्ट के खिलाफ है। लेकिन ब्रिटिश ने टाइम टू टाइम हमेशा खुराफात की और सर सैयद अहमद खान को भी प्रूव करवा दिया, ठीक है, उनके दिमाग, उनका भी ब्रेन वॉश खैर हो गया कि अगर इंडिया में आपने रहना है तो ब्रिटिश का होना बड़ा ज़रूरी है। ये हिंदू डोमिनेशन से मुस्लिम यहाँ का दब जाएगा, इस तरह का भय सर सैयद अहमद खान में ये उत्पन्न हो गया। तो कॉन्सिक्वेंटली ये एंटी कांग्रेस हो गए, ग्रेजुअली एंटी हिंदू हो गए, प्रो ब्रिटिश हो गए और मिसकंसीव्ड, ठीक है, एक आ, क्या कहें उसको कि गलत फहमी के चलते, हिंदू डोमिनेशन की गलत फहमी के चलते आ, ये एक इंपॉर्टेंट लीडर थे मुस्लिम मासेस के, लेकिन अगर यही मान रहे हैं कि हिंदू डोमिनेशन का खतरा है, इनके फॉलोअर्स ने भी यही मानना शुरू कर दिया and that sowed the seed of partition as well. ठीक है, ग्रेजुअली हमने आगे देखना है कि कैसे मोहम्मद अली जिन्ना, उन वो भी कांग्रेस के भी मेंबर थे, विद टाइम उनके भी दिमाग में आ गया कि भाई समस्या है, काफ़ी गड़बड़ चल रहा है सिस्टम, तो अगर सिर उठा के जीना है तो मुस्लिम्स के लिए एक अलग मुल्क बनाना पड़ेगा। ठीक है, इन सारी प्रॉब्लम्स के चलते पार्टीशन हो गई। So this was about Aligarh movement. Deoband school की बात करते हैं। देवबंद स्कूल को दर उलूम देवबंद भी कहा जाता है, दरुल उलूम देवबंद, राइट। ये एक ऑर्थोडॉक्स सेक्शन था, ठीक है, मुस्लिम उलेमाज ने इसको स्टार्ट किया था। ये मूवमेंट मुस्लिम उलेमाज के एक ऑर्थोडॉक्स यानी कि बहुत ही रूढ़वादी लोगों ने, कट्टर लोगों ने इसको स्टार्ट किया था। तो कॉन्सिक्वेंटली आप समझ सकते हैं कि ये रिवाइवलिस्ट, ठीक है, ये रिवाइवलिस्ट मूवमेंट रहने वाली है, राइट। इनका मानना था कि ट्रेडिशनल इस्लामिक लर्निंग, जो ओरिजिनल इस्लामिक लर्निंग है, सिमिलर टू वहाबीज, राइट, उसी तरह से हम इसको मानेंगे। 1866 में Deoband of Saharanpur district in UP, यहाँ पर इसका स्थापना हुई थी। मोहम्मद कासिम नानोतावी और रशीद अहमद गंगोही, ये इनके लीडर्स माने जाते हैं। ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो देवर रिवाइवलिस्ट, राइट। ये कहते थे कि कुरान की प्योर टीचिंग्स को हम इंटरप्रेट करेंगे और हदीस, ठीक है, हदीस या हदीस, हदीस क्या है कि ये एक नैरेटिव नरेशन है कि प्रोफेट मोहम्मद के समय पर लाइफस्टाइल कैसा हुआ करता था। कुछ चीजें तो देखो कुरान में कोडिफाई हो रखी हैं, हर चीज वहां पर कोडिफाई नहीं हो रखी, तो उसकी कुछ कहानियां जुड़ी हुई हैं, राइट। तो हदीस और हदीस basically that is a narrative tradition in Islam that tells about the society prevalent at the time of Prophet Muhammad, right. तो कहते थे कि जो सोसाइटी यहां पर बता रखी है, जो कुरान में रूल्स बता रखे हैं, उसको हमने फॉलो करना है, हमें जिहाद के स्पिरिट को जिंदा रखना है फॉरेन रूलर्स के खिलाफ। एंड अलीगढ़ और देवबंद स्कूल जो हैं, जहां इन्होंने, ठीक है, अलीगढ़ मूवमेंट ने जहां इंग्लिश एजुकेशन को बढ़ावा दिया था, कहा था कि अगर बदलते समय के साथ मुस्लिम्स ने भी ऊपर उठना है तो इस समय की धारा को पकड़ना होगा और अपनी पोटेंशियल को रियलाइज करना होगा। लेकिन वहाबीस एंड देवबंद, यहां पर इन्होंने कहा कि नो, इस वेस्टर्न कल्चर से हमारा कल्चर खराब हो रहा है, medieval ages were wonderful, we were rulers and we ruled there, right. तो हमें इंग्लिश एजुकेशन की कोई जरूरत नहीं है, we are shutting English education down, right. ये ठीक नहीं था and ultimately it proved that reform basically ऐसे एज सच हो नहीं पाया था, ठीक है। It aimed at religious and moral regeneration of Muslim community. इनका मानना था कि डीजनरेशन हो रही है वेस्टर्न कल्चर या दूसरे कल्चर के इन्फ्लुएंस से, राइट। ओरिजिनल यहां पर वापस आओगे तो दोबारा वो शहंशाह वाला रुतबा कायम हो सकता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें देवबंद स्कूल के अंदर थी। अगेन ये भी रिवाइवलिस्ट थी, to some extent you can understand a little bit controversial as well. इसके बाद अहमदिया मूवमेंट की बात करते हैं तो ये रिफॉर्म मूवमेंट पंजाब में मिर्जा गुलाम अहमद ने स्थापित की थी, ठीक है। ये भी to a great extent revivalist थी, but with a twist, right. ये ट्विस्ट देखते हैं, मजा आएगा देखने में भी। This was based on liberal principles, ठीक है। ये कहते थे कि सभी रिलीजन एक समान है, राइट। तो इन्होंने जिहाद को अपोज किया था और कहा था कि मॉडर्न एजुकेशन देखो होनी चाहिए, Muslims they need to grow, बदलते समय की धारा को पकड़ना जरूरी है, राइट। अब मिर्जा गुलाम अहमद ने कहा कि ईश्वर ने सभी रिलीजन्स को बनाया है तो सब रिलीजन अच्छे होते हैं, और सब रिलीजन्स का होना ये ईश्वर का प्लान है जिसमें कि इस्लाम इन सब रिलीजन में से बेस्ट रिलीजन की तरह निकल के आएगा, राइट। तो ये इनकी फिलॉसफी थी, राइट। और इस फिलॉसफी के चलते ये अपने मॉडर्न मॉडर्निटी को पकड़ते हुए अपने रूट्स में कैसे बने रहना है उसको बेसिकली प्रोपिगेट करते थे, राइट। तो ये कहते थे कि जो भी बाकी रिलीजन्स एक मैसेज दे रहे हैं वो सही है, कुछ गलत नहीं है उसमें, लेकिन वो इनकम्प्लीट है, क्योंकि इस्लाम वो रिलीजन है जहां पर ये कंप्लीट किया जाएगा, इसलिए इस्लाम गॉड के उस प्लान के हिसाब से बेस्ट रिलीजन भी बनेगा। This was the philosophy of Mirza Ghulam Ahmad and the fundamental core principle of Ahmadiyya movement, right. ये मेन फिलोसफी थी। अहमदिया मूवमेंट ने non violence, tolerance of others faith, ठीक है, इसके ऊपर स्ट्रेस दिया था। In this sense it was, आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स में कट्टरपंथ नहीं थे ये, in comparison to Wahhabis and of course Deoband, right. तो इनके जो फॉलोअर्स थे ये भी बिलीव करते थे इन्हीं सारी टीचिंग्स में, and they believe that other religions actually वो क्या है कि वो ड्रिफ्ट अवे हो गए हैं फ्रॉम देयर ओरिजिनल फॉर्म और करप्ट हो गए हैं। इस्लाम को ऐसा नहीं होना, इस्लाम ने अपने ओरिजिनल फॉर्म को भी मेंटेन करके रखना है, but along with that modernity को भी टैप करना है, उसके भी बेनिफिट को टैप करना है। कुछ क्वेश्चंस करते हैं, लेक्चर को करेंगे वाइंड अप, एंड मैं हाथ जोड़ के पहले ही अपॉलोजी करता हूँ यार, ये टॉपिक ऐसा है कि मुझे भी डर लगता है पढ़ाते वक्त, but I try my best के सोर्सेज को रेफर करते हुए जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने चीज़ें पढ़नी है उसको हम पढ़ें, समझें, ठीक है। अब इसमें मैं प्लीज़ सीरियसली बता रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा इधर उधर वो सब करने की ज़रूरत, एच एम करने की ज़रूरत नहीं है। I request you very humbly, ठीक है। सिर्फ एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये रिफॉर्म मूवमेंट्स ही इनको पढ़ना ज़रूरी है। आपकी स्पेक्ट्रम में भी है, studyiq की बुक में भी है, और भी कई बुक्स में ये मिल जाता है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूछ लिया जाता है। क्वेश्चन करते हैं, प्रीवियस क्वेश्चन भी इसमें मिलेंगे आपको, उससे भी आपको इसकी इंपॉर्टेंस का अंदाजा लग जाएगा। पहला क्वेश्चन कह रहे हैं consider the following statements in context of Rahnumai Mazdayasnan Sabha, a prominent organisation in the field of socio religious reforms of nineteen century. तीन स्टेटमेंट्स दे रखी हैं, आपसे पूछा है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। पहली स्टेटमेंट कह रही है कि it was an Islamic religious reform association, Islamic थी नहीं, पारसी थी, पहली स्टेटमेंट गलत। It advocated the spread of women's education and reforms in marriage customs, which is true. It issues, issued its own journal, Rast Goftar, which was the main voice of this association. Even this is true, so answer is option B. ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, assertion reason. In context of 19th and 20th century social religious reform uh, या awakening in India, consider the following statements. Assertion कह रही है Muslim reform movement started later than Hindu reform movements. Reason कह रहा है Islam was relatively free from social evils and superstitions in comparison to Hinduism. ठीक है, assertion कह रही है कि लेट शुरू हुए मुस्लिम्स में या इस्लाम में Socio Religious रिफॉर्म्स, क्योंकि इस्लाम में कोई कुरीतियां थी नहीं, तो इसलिए बाद में जाके उनको करना पड़ा, वो कन्वीनियंट था उनके लिए। ऐसा नहीं है यार, कुरीतियां समाज में थी, ठीक है, ऐसा रिलीजन की बात नहीं हो रही। लेटर इसलिए यहाँ पर हुई क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि इनका इनिशियल रिएक्शन था कि नो, हमने वेस्टर्न कल्चर को बिल्कुल इंपैक्ट नहीं होने देना, तो उन्होंने खुद को पूरी तरह से शट कर लिया, ठीक है। तो that was the reason कि यहाँ पर जो भी रिफॉर्म था वो हिंदुइज्म से लेटर मिलता है, ठीक है। तो ये फॉल्स है, असर्शन ट्रू है, A true R is false, answer बन गया ऑप्शन सी। आज के लेक्चर में इतना ही, जल्दी मिलेंगे अगले सेशन में। और जिनको इतनी ही चुल है हिस्ट्री करने की, तो ठीक है, मुझे फालतू कमेंट करने के बजाय ना P2I उसमें एनरोल कर लो। ये देखो हमारा कोर्स है, या आप वेबसाइट पर जाओगे UPSC P2I live foundation batch पर आप इंग्लिश बैच में अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देखो इस वक्त थर्टी फाइव थाउजेंड का ये कोर्स है, which is I think it is expensive. मैं एक नया मोबाइल फ़ोन ले सकता हूँ थर्टी फाइव थाउजेंड में, और भी बड़ा कुछ हो सकता है, एक ट्रिप बड़े आराम से प्लान हो सकती है। बट यहाँ पर सवाल है हमारे फ्यूचर का, तो थोड़े पैसे खर्चने तो ज़रूरी है, बट थर्टी फाइव थाउजेंड नहीं, I want a discount, in fact I want highest discount possible. तो उसके लिए मैं लगाऊंगा CSLIVE and I will apply it and twenty three thousand में मुझे कोर्स मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम बाउंड तरीके से प्रॉपरली क्लासेस होती हैं, राइट। तो ये सेशंस चलते रहेंगे, ईश्वर की कृपा रही <laughs> राइट, तो चलते रहेंगे, ठीक है। और मेरा शेड्यूल रहा तो चलते रहेंगे, मैं रहा तो चलते रहेंगे। लेकिन अगर आपने टाइम बाउंड तरीके से अपनी तैयारी को कंप्लीट करना है एंड एग्जाम एक सीरियस अटेम्प्ट के साथ देना चाहते हैं, सीरियस होकर देना चाहते हैं, तो I think you should start your preparation under our guidance, right. जो लोग कहते हैं कि इंटरनेट पर फ्री रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, trust me guys, free resources available होने की वजह से आपको वो बाउंड्रीज नहीं पता लगती विद इन विच आपको अपनी तैयारी करनी है, गाइडेंस नहीं मिलती, मेंटरशिप नहीं मिलती, डाउट्स नहीं क्लियर होते, प्रैक्टिस नहीं हो पाती, तो आपकी तैयारी हैफहैजर्ड चल रही है केओस के साथ। You don't know basically that what you are doing, you just know कि मैं टाइम स्पेंड कर रहा हूँ, और इस वजह से एक फॉल्स नोशन में आप रहते हो कि मेरी तो तैयारी बड़ी अच्छी चल रही है, लेकिन जब एग्जाम में लगता है झटका, एक साल होता है बर्बाद और अगले अटेम्प्ट में दोबारा बैठना पड़ता है, यानी कि एक अटेम्प्ट से आपकी ज़िंदगी के दो साल इंपैक्ट हो रहे हैं, तब समझ में आता है कि नहीं यार गाइडेंस की ज़रूरत थी। तो rather than wasting your attempt and realising it later, it's better कि आप अभी इस बात को समझ लें, और studyiq के साथ जुड़कर हमारे टीम ऑफ एक्सपर्ट्स एंड हमारे फैकल्टी मेंबर्स के साथ जुड़कर अपनी डायरेक्शन, अपनी तैयारी प्रॉपरली करें, ठीक है, अपनी डायरेक्शन को सही रखें, राइट। फीचर्स मैं आपको बता चुका हूं, इस पेज पे आके आप एक बार फिर से देख सकते हैं फीचर्स को, एंड डिस्काउंट के लिए आप CSLIVE कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। That's all from my side friends, आज के लिए इतना ही स्टूडेंट्स, तो जल्दी मिलेंगे अगले सेशन में। ऑल द बेस्ट एंड ढेर सारी शुभकामनाएं सबको। आपका दिन बहुत शुभ हो एंड जल्दी आप अपने ऑब्जेक्टिव, अपने गोल को भी अचीव करें। Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।